हेलो नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग सभी साथियों का स्वागत है सक्षम योजना की एक और latest वीडियो में। दोस्तों बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ आ चुकी है, सीएम मनोहर लाल खट्टर जी खुद आगे आ चुके हैं बेरोजगारी दर को लेकर के। जैसे जिस तरीके से बढ़ती जा रही है, ऐसे तो गर्मी का टेम्परेचर ही नहीं बढ़ता जिस तरीके से बेरोजगारी दर बढ़ती जा रही है। तो बेरोजगारी दूर करने का मनोहर का हर हाथ को काम प्रोजेक्ट, ये जो हर हाथ को काम है, इसमें जो इन्वर्टेड कोमा लगा रखे हैं, ये एक प्रोजेक्ट है। इस प्रोजेक्ट का नाम है हर हाथ को काम। आगे चल करके ये आपके पेपर में भी आ सकता है, इसको ध्यान से रखना कि बेरोजगार दूर करने के लिए सीएम ने हरियाणा में कौन सी एक जो नया प्रोजेक्ट चलाया था, उसको ऑप्शन में मिलेंगे हर हाथ को काम। ये आपको पेपर के लिए भी लिहाज से याद रखना है। चलिए अब इस प्रोजेक्ट के बारे में बात करते हैं। पूछा क्या क्या जाएगा, देखो पूछा जाएगा क्या करते हो, खाली क्यों बैठे हो, अधिकारियों को ऐसी व्यवस्था बनाने के निर्देश, रोजगार कार्यालयों का टारगेट ग्रुप पंद्रह के किशोर, ग्रुप पंद्रह के किशोर का मतलब होता है कि जो कि पंद्रह साल तक होते हैं ना, वो उनको किशोर अवस्था बोलते हैं, ठीक है। किशोर से लेकर के मतलब बालक होते हैं वो, उन किशोर से लेकर के पैंतीस साल के युवा जो बेरोजगार उनके द्वार पहुंचेगी सरकार। जो बेरोजगार हैं उनके द्वार पर पहुंचेगी सरकार, मतलब भाई उनके घर पर जाओगी सरकार और बोलेंगे तुम क्यों बेरोजगार हो, उस तरीके से उसकी स्किलता देखी जाएगी, उसने क्या कर रखा है उस हिसाब से उसको नौकरी प्रोवाइड की जाएगी। नौकरी कैसे प्रोवाइड की जाएगी, सब सबसे पहले देखो सरकारी नौकरी प्राथमिकता। सबसे पहले तो कोशिश होगी कि सरकारी नौकरी इस बच्चे को अगर तैयारी कर रहा हो कि उसको ऐसा कर रहा है तो सबसे पहले तो प्राथमिकता रहेगी सरकारी नौकरी की। निजी की तरफ बढ़ाएँ रुझान, निजी मतलब प्राइवेटों की तरफ भी रुझान आपको बढ़ाने ही पड़ेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको पूरी न्यूज़ पढ़ के सुनाता हूँ। चंडीगढ़ से क्या खबर आई है कि हरियाणा सरकार ने बेरोजगारी दूर करने का खाका सींच लिया है। निजी क्षेत्र में पिचहत्तर फीसदी नौकरियाँ प्रदेश के युवाओं के लिए सुनिश्चित करने के अलावा रोजगार सृजन को लेकर सीएम मनोहर लाल ने खुद कमान संभाल ली है। अब सीएम मनोहर लाल खट्टर जी खुद आगे आ चुके हैं। इसके लिए उन्होंने प्रोजेक्ट हर हाथ को काम तैयार किया। ये नया प्रोजेक्ट है हर हाथ को काम। सीएम ने सभी विभागों को इसके मद्देनजर रखते हुए योजना तैयार करने के निर्देश जारी किए हैं। सीएम के प्रोजेक्ट के तहत जो बेरोजगार होगा सरकार उसके द्वार पहुंचेगी, उनसे पूछा जाएगा क्या करते हो, खाली क्यों बैठे हो, कुछ न कुछ जरूर करो। ये तो पूछा जाएगा भाई, तीन क्वेश्चन है ये पूछे जाएंगे, खाली क्यों बैठे हो, कुछ ना कुछ जरूर करो। <laughs> अधिकारियों को ऐसी व्यवस्था तैयार करने के लिए कह दिया है। अच्छा, युवाओं को स्वरोजगार के लिए प्रेरित किया जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो रोजगार कार्यालयों के टारगेट ग्रुप पंद्रह के किशोर से लेकर पैंतीस साल तक के युवा रहेंगे। पंद्रह से लेकर के पैंतीस साल तक जो बेरोजगार होते हैं, पैंतीस साल तक के बाद भाई थोड़ा <laughs> बुढ़ापे वाली एज स्टार्ट हो जाती है। लेकिन जो है नौकरी में पंद्रह साल के बाद ही मिलेगी, लेकिन नौकरी तो जो है सरकारी नौकरी तो देखो सरकारी नौकरी हो वैसी नौकरी हो पंद्रह साल के बाद ही मिलेगी, लेकिन पंद्रह से अठारह साल के बीच उनका कौशल विकास किया जाएगा। उनको भाई ऐसा हो सकता है कि ट्रेनिंग दे देंगे, किसी प्रकार का कुशल मतलब बना सकते हैं उनको। और हर चीज़ में अगर पंद्रह साल का लड़का हो गया कोई, उसको कुछ आता नहीं हो, उसको कुछ सिखा देंगे, computer कोर्स करवा देंगे अगर वगैरह, एक मैं एग्जांपल के रूप में दे रहा हूँ, कुछ ऐसा कोर्स करवा दिया जाए उसको कि भाई ये अपनी फील्ड में स्ट्रोंग हो जाए, तो तीन साल का कोर्स करवा दिया उसको, उसके बाद जो अठारह साल का हो गया उसके बाद वो स्किल्ड हो गया एकदम, उसके बाद उसको नौकरी प्रोवाइड की जा सकती है। यह जिम्मेदारी औद्योगिक व कौशल प्रशिक्षण विभाग के साथ लक्ष्य निर्धारित कर रोजगार कार्यालय भी उठाएंगे, रोजगार कार्यालय भी उठाएंगे। जिन्होंने जिन जितनों को सरकारी नौकरी व निजी क्षेत्र में रोजगार मिल गया है वह ठीक है, जो रह जाएंगे उन तक पहुंचेगी कौशल अनुसार कोई ना कोई रोजगार दिलाने की कोशिश की जाएगी। उन तक सरकार पहुंच करके उनको कोई ना कोई कौशल रोजगार कैसे भी करके उनको एक मतलब ऐसा स्ट्रोंग बनाया जाएगा ताकि आगे नौकरी कर सकें, कोई प्राइवेट सेक्टर में ही जा सकें। सीएम चाहते हैं कि प्रदेश का एक भी नौजवान न कहे कि वह खाली है, भाई कोई भी ना कहे मैं कति खाली बैठा हूँ एकदम, ठीक है। नए रोजगार उपलब्ध करवाने, निवेश और उद्योग को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने सभी 22 जिलों में औद्योगिक क्लस्टर की पहल का काम पूरा कर लिया है। यहाँ पर सबसे बड़ी न्यूज़ एक और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि सीएम मनोहर लाल का कहना है कि सरकारी, यहाँ से पहले बता देता हूँ कि सीएम मनोहर लाल का कहना है कि सरकारी युवाओं की सरकारी नौकरी युवाओं की प्राथमिकता रहेगी। सबसे पहले तो भाई हर कोई बच्चा ये चाहता है कि हमें सबसे पहले सरकारी नौकरी ही मिले, चाहे वह डीसी रेट पर ही क्यों ना हो। ये यहाँ पर दोस्तों मैं बाकी फुटेज पढ़ के सुना रहा हूँ, चाहे वह डीसी रेट की क्यों ना हो, अगर वह मजबूरी मजबूरी में निजी क्षेत्र में जाएगा तो भी उसका ध्यान सरकारी की तरफ रहेगा। ये तो बिल्कुल सही बात बोली है। अगर जिस बच्चे को नौकरी नहीं मिलती वो सोचता कि चलो प्राइवेट में चले जाएं, लेकिन उसका कहीं आगे पेपर आ जाए, कोई उसका तुक्का तक्का लग जाए, उसने पढ़ाई कर रखी हो, जैसे भी उसका पेपर क्लियर हो जाए, वो सरकारी नौकरी में तो जाएगा ही जाएगा, प्राइवेट तो सौ परसेंट छोड़ेगा वो। इसलिए उन्होंने विभागों को निर्देश दिए हैं कि ऐसी योजना तैयार करें जिसमें युवाओं को लगे कि सरकारी से ज़्यादा निजी नौकरी भी अच्छी है, कि सरकारी से ज़्यादा तो प्राइवेट नौकरी भी अच्छी है। आत्मनिर्भर भारत के लिए युवा शक्ति का योगदान बहुत अहम है। पढ़ाई करने के दौरान विद्यार्थी का मिशन सिर्फ व्यक्तिगत न होकर सामाजिक होना चाहिए, तभी बड़ा बदलाव होगा। अब यहाँ पर जो बात आई है, युवाओं की आयु ही कौशल अपने आप में कुशलता। जो युवाओं की आयु है वो अपने आप में ही कौशल है, एक कुशलता है कि भाई देखो यहाँ पर सीएम के अनुसार युवाओं की आयु ही अपने आप में कुशलता है।
उनमें एक उत्साह होता है, कुछ कर गुजरने की लालसा होती है। पढ़ाई या पढ़ाई या सीखने के कौशल नहीं आता, लग पढ़ाई या सिखाने से ही कौशल नहीं आता, लगन व श्रद्धा भी जरूरी है। युवाओं को कुछ कर गुजरने के लिए सरकार हर स्तर पर प्रोत्साहित करती है, क्योंकि वे आयु नहीं मन के उत्साह के कारण युवा होते हैं। तो यहाँ पर latest जो प्राथमिकता आ चुकी है कि सरकारी नौकरी तरफ तो मतलब ध्यान रहेगा ही रहेगा कि युवाओं को पहले तो सरकारी नौकरियाँ ही प्रोवाइड की जाएँ, लेकिन अगर सरकारी नौकरियाँ इतनी नहीं होती हैं तो आपको निजी क्षेत्र में भी भेजा जाने का पूरे पूरा कोशिश रहेगा कि आपको धीरे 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 कर करके प्राइवेट नौकरियों की तरफ भेजा जाएगा। आप अगर प्राइवेट नौकरी में जाने के लिए कुशल नहीं है, मतलब आपको कुछ नहीं आता जाता है, तो आपको पहले कोई ट्रेनिंग वगैरह मतलब आपका स्किल डेवलपमेंट किया जाएगा, उसके बाद जो आपको कहीं ना कहीं भेजा जाएगा। अगर फिर भी आप रह जाते हैं तो हर घर में एक सर्वे टाइप किया जाएगा कि जाओ घर घर में जाओ और आपसे पूछा जाएगा कि आप खाली क्यों बैठे हो, खाली क्यों बैठे हो, क्या करते हो, क्या पूछा जाएगा, ऐसे आपके द्वारा पूछा, उनके द्वारा पूछा जा सकता है। फिर आपको कोई जॉब प्रोवाइड की जा सकती है अगर आप इच्छुक होगे तो। दोस्तों ये भी एक पिक आगे तो मैं बताना चाहूँगा कि कुछ लोग बस दिखावा करते हैं कि वो अपने आपके साथ हैं, लेकिन आपके साथ नहीं होते। भाई ये बता चाहता तो इसको निकाल भी सकता था, इसको निकाल भी सकता था, लेकिन इसको निकालना नहीं चाहता। इसके पीछे सीढ़ी भी है, इसके पीछे एक रस्सी भी पड़ी है, लेकिन ये दिखाना चाहता कि मैं इसकी हेल्प करना चाहता हूँ, लेकिन वास्तव में ये इसकी हेल्प करना नहीं चाहता। ये वास्तव में इसकी हेल्प करना नहीं चाहता। हालांकि ये चाहे तो इसको निकाल सकता है सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में, लेकिन ये सिर्फ ये दिखाना चाहता है कि मैं इसकी हेल्प करना चाहता हूँ कि नीचे वाले बच्चे को लगे कि मैं इसको निकालना चाहता हूँ और मेरे पास कोई और ज़रिया नहीं है, हाथ इतनी दूर तक पहुँच नहीं सकता। बस ये बात एक बहुत ही डीप थिंकिंग है, अगर आप कोई समझना चाहते हो तो ठीक है, अदरवाइज मैं इसके ऊपर ज़्यादा डिस्कशन नहीं करना चाहता। आशा करता हूँ आपको जो वीडियो बनाई है ये पसंद आई होगी। इसको जम करके लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका क्या कहना है जो latest न्यूज़ आई इसके बारे में, मुझे एक एक कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाय बाय दोस्तों।